ओ हेलो ऐसे ही बैठे हो देखो ना एक ऐसे चिल कर रहे है चलना जाना टीम बनाना हलो दोस्तों आपने याद किया तो मैं आ गया आज कल सोशल मीडिया पर ड्रीम 11 के एड्स बहुत जादा चल रहे हैं यानि हर 10 में से 6 एड्स ड्रीम 11 के होते हैं और एड्स में ऐसा लालस दिखाया जाता है कि आप कुछ रुपे लगा कर करोड़ रुपे जीत सकते हैं और जो लोग एड्स करते हैं वो हमारे ही आईडियल होते हैं जैसे रोहिच शर्मा, सुर्य कुमार यादाओ, हार्दिक पांडिया तो लोग इन एड्स पर भरोसा क्यों ना करें बट इस तरीके से सट्टे बाजी वाले स्केम को आज समझेंगे कि ये कमपणी किस तरीके से एड्विटाइजमेंट पर करोड़ रुपे खर्च करती हैं और इन एड्स से मिलता क्या है और ड्रीम 11 का मैन इंकम सोर्स क्या है गूगल के एकॉर्डिंग 2022 में ड्रीम 11 का जो रिवेन्यू था वो लगबग 3700 करोड़ रुपे था और इस गेमिंग प्लेटफॉर्म पर लगबग 15 करोड़ एक्टिव यूजर हैं अब सोचिए कि 15 करोड़ में से सिर्फ 10 करोड़ लोग भी डेली सबसे लोवेस्ट 49 रुपीस का गेम खेलते हैं तो भी ड्रीम 11 पर लगबग 4 अरब रुपे से जादा का गेम खेला जाता है डेली अब इन 10 करोड़ में से डेली कुछ लोग जीते भी हैं पर जादातर लोग हार जाते हैं और उनका हारावा पैसा ड्रीम 11 के पास जाता है इसी तरीके से एक कंपणी लोगों से 25 रुपे 50 रुपे लेकर डेली के करोड़ रुपे कमाती है काफी लोग इसे इन्वेस्टमेंट भी समझते हैं लेकिन यह इन्वेस्टमेंट नहीं है मैं आपको समझा सकता था कि डेलीम 11 कैसे वर्क करता है मैं ना समझा दिया अब आपके ओपर है ट्रीम बनाना या ना बनाना बट अपने आपको ऐसे लालच भरे कामों से बचाने में फाइदा है यह सब जानकर अगर आपको अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई